गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं पिछले कल की the Hindu editorial vocabulary के रिवीजन की। हमारा पहला वर्ड था कोअर्शन। कोअर्शन का मतलब होता है किसी के साथ किसी तरह की जोर ज़बरदस्ती करना, उसे बोला गया था कोअर्शन, या फिर रेप की सेंस में भी इस वर्ड का यूज होता है कोअर्शन का। अगला हमारा शब्द है डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है किसी के साथ किसी तरह की कोई भेदभाव करना, किसी की कोई तरफदारी करना, उसे बोला गया है डिस्क्रिमिनेशन। भेदभाव करना, पक्षपात करना या तरफदारी करना, that is called discrimination. अगला शब्द है लेस्बियन। लेस्बियन होता है ऐसी महिलाएं जो कि समलैंगिक को एक दूसरे के प्रति आकर्षित होना, उन्हें बोला गया है लेस्बियन। अगला शब्द है क्वीर। क्वीर का भी यही मतलब होता है, पुरुषों की सेंस में इसका वर्ड होता है, जो पुरुषों में समलैंगिकता होती है उसे बोला जाता है क्वीर। अदरवाइज क्वीर का मतलब होता है एकदम से अजीबो गरीब कोई चीज़ होना, विचित्र, उसे बोला गया, उसे भी बोला जाता है क्वीर। पर एडिटोरियल में क्या यूज हुआ है मैंने दोनों चीज़ें आपको बता दिया। अगला हमारा शब्द है पैथोलॉजी। पैथोलॉजी का मतलब होता है किसी भी रोग के बारे में ये जानना कि वो रोग क्यों हुआ है, उसको, उसके निवारण के बारे में चीज़ें प्रयास करना, उसे बोला गया है पैथोलॉजी, मतलब साइंस ऑफ स्टडी डिजीजेज। अगला हमारा शब्द है take the cue from. Take the cue from का मतलब होता है किसी की तरह अनुसरण करना, किसी से प्रभावित होना, उसे बोला गया है take the cue from. Quack का मतलब होता है जिसे बतख करता है क्वैक क्वैक, एक तो उसका मतलब होता है क्वैक। यहाँ एडिटोरियल में मतलब लिया गया था इसका, ऐसा डॉक्टर जो कि उतने मतलब प्रशिक्षण प्राप्त ना हो परंतु वो दिखावा करे डॉक्टर होने का, नीम हकीम या फिर जालसाजी, डॉक्टर, डॉक्टरी में जालसाजी करना, that is called quack. Perversion का मतलब होता है अनैतिक रूप से या फिर अस्वाभाविक रूप से, अप्राकृतिक रूप से जो इस तरह से यौन के बारे में बात हुई थी, ये सेक्स के बारे में बात हुई थी, तो उसे बोला गया था परवर्शन, अप्राकृतिक या अस्वाभाविक, that is called perversion. Accord का मतलब होता है किसी तरह का कोई समझौता होना, औपचारिक समझौता, सहमति बनना किसी बात के ऊपर, उसे बोला गया था अकॉर्ड। अगला हमारा शब्द है सिमरिंग। सिमरिंग का मतलब होता है, एडिटोरियल में इसका मतलब लिया गया था सिमरिंग का, धीरे धीरे बढ़ना, कन्फ्लिक्ट बढ़ना। ताइवान और चाइना, चाइना के बीच में ये बात हुई थी, धीरे धीरे युद्ध की स्थिति बढ़ते रहना, मतलब स्थिति और ज़्यादा खराब होते रहना, उसे बोला गया था सिमरिंग। अगला हमारा शब्द एस्केलेशन। इसका मतलब होता है किसी भी तरह की प्रॉब्लम का, समस्या का और ज़्यादा बढ़ जाना, तेज गति से बढ़ना, उसे बोला गया है एस्केलेशन। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई घटना, ऐसी कोई बात जो आज से पहले कभी घटित ना हुई हो, उसे बोला गया है अनप्रेसिडेंटेड। एलिसिटेड का मतलब होता है उत्तर देना, किसी काम का, किसी चीज़ को प्रकाश में लाना या फिर जवाब तलब, उसे बोला गया है एलिसिटेड।
अगला हमारा शब्द है फ्रेजिलिटी। फ्रेजिलिटी का मतलब होता है एकदम से नाजुकपन होना, कमज़ोर होना, किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा दुर्बल होना, उसे बोला गया है फ्रेजिलिटी। स्टेटस को का मतलब होता है किसी चीज़ को उसके पहले वाली स्थिति में रखना, यथास्थिति या पूर्व स्थिति में रखना, उसे बोला गया है स्टेटस क्वो। अगला शब्द है इन्वेजन। इन्वेजन का मतलब होता है कहीं पे घुसपैठ करना, आक्रमण करना, हमला करना, उसे बोला गया है इन्वेजन। अगला हमारा शब्द है इम्प्लीकेशंस। इम्प्लीकेशंस का मतलब होता है किसी काम के क्या प्रभाव हो रहे हैं, क्या आउटकम्स होंगे, इसके क्या परिणाम होंगे, उसे बोला गया है इम्प्लीकेशंस। और हमारा लास्ट वर्ड था लिंच पिन। लिंच पिन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का एक मजबूत आधार होना, जिस पे कोई चीज़ टिकी हो, उसे बोला जाता है लिंच पिन, मतलब एक मजबूत कोई कड़ी, that is called linchpin. तो ये लास्ट वर्ड था। आई होप सेशन आपको फ्रूटफुल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.